नमस्ते जैजिनेंद्रा साधर्वंतन जैजिन सहित्य एकडेमी ट्रस्ट ना छेत्तालीस्मा आ विशिस्ट व्यक्ष्यान मा आप स्वर्व सुग्णुजनोनु फरी एकवार स्वागत्चे विशेश स्वागत्चे आजना अपड़ा विध्वान वक्ता सन सहित्य ना मरमी संशोधक्ष्या कवी डॉक्टर निरंजन दाच्य गुरुनु पड़् चैन सहित्यमा पर्थ्य सहित्य विशिस्ट रहुँचे स्थवन सच्चाय चैत्य वंदन आधी थी तो आपड़े परिचे चीएच परतु साथे फागू बारमासी जेवाक इतला एवास सहित्य प्रकारों चेचे गेई प्रकारों चेचे जेनी साथे गाईपंड सकाएचे हम जो lubसी सहित्य पन करिष्या तो आखात प्रकारों मा आजे आपड़ी साथे निरंजन भाई वाद करवाना चे जैन सहित्य की अखी ऑरमासी नी włod परंपरा छे बारमासी ट्रींस सहित्य सूचे इना विशे निरंजन भाई वात करे ए पूर्वे आ अउसरे निरंजन भाई नू हर्दिक स्वागत करता हूं बे मिनेट इमनो नानकडों परी चे आप सर्वारी समक्ष मुकिश निरंजन भाई विशे जो वात करवा नी होई तो कदाज मारे खुब लंबान थी आने लांबी बात करवी पड़े कारण के अत्यार सुधी वा इमने मलेला एवोड ना खात मात्र हूं नाम बोलिश तो पन मने पांच एक मिनेट थाई जर्षे हालमाज थोड़ाक समय पहला जे इमने पद्वा भूशन डॉक्टर दिरुभाई ठाकर सव्यसाची सारसवद एवोड प्रा थाई छे अनने ए पुरवे इमने मुरारी बापु प्रेरीज छे छे काग अवोड बापु लोग साहित्याने अवोड तो प्राप्त था छे बढ़ाद भाई पारेक फाउंडेशन मुंबई फेलोशिप न अवोड प्राप्त थाई छे गुजरात साहित्य अकादमी लोग वित्या, लोग कला, लोग संगीत, लोग भक्ती संगीत, आ बत्तार बहेंडों विशे, खुब विस्तार थी, एमने पोते काम करियू छे, अने आजनी तारिक सुधी तेवो आ कार्या करता रहा छे, आम जो ये, तो दासी जीवन उपर, एमने पोता नी पीएश्टी दी पत्वी प्राफ्त करेची, लोग साहीत्य ना विशेई साथे अनुस्तातकनी डिग्री पन प्राफ्त करेची, आने पछी जवेट्जन मे gapणी पछी सौरास्टना प्रदेश मा, संत साहीत्यने, लोक साहीत्यने जे धाड़ोंने, बुलंद कंठे जो कोई दाई शकेने, ते आपने एक कॉलम आवे चे अनने एमा आपड़ी संत परंपरानों परी चे निरंजन पाइपासे थी आपने मले चे तो बीजी तरफ राजकोट मा दैनीक पत्र आवे चे फुल चाप अनने एमा पंडर गुरु आरे धर्मलोक पुरती मा भजन भेद है न्यारा नामनी कॉलम मा इमनी संत्वानी आने भजन रचनाव विशे आपने मले चे सवरास्ट ना संसाहीते विशे भजन साहीते विशे बीजमारगी गुप्त पाट उपासना विशे मरमी शब्दनों मेलों मध्यकाली मुझराती भक्ती कवीता संचै स्वाती सर्वडा जिवा अनेक ग्रंथो चे अनिवारे गणाया चे आपने निरंजन भाई पासे थी प्राक्तत है चे निरंजन भाई ये मात्र अकेडेमिक कार्य कर्यों छे हुरा थे मित्रों तो एमनी 50 गायों नी वच्ची आपणने मलशे, छेल्ला 20 वरश थी जीवदयानी प्रवरुत्ती करेचे, गौसेवानी प्रवरुत्ती करेचे, पचास गायों एमनी गौशाडा माँ छे, रोजना पिस्ताल इसकुटुम्बों ने मफद छास पे उड़ावेचे, सगर्भा ब जीवन प्रसारनों, लाइफ कोमेंटरी, संचालन, प्रस्तुती, मारदर्शन, इनी साथे पन निरंजन भाई खुब चोड़ाये लाँचे, निरंजन भाई विशे बात करती थी, तो अमना बेतरांदी बस पहला शेल्चंद्र मारा साहिबे पड़े इमनी याद कर्या, के अगनिखत सरस्च्वा एक एक विशता बात्नु कार्या होे, का यह जीए एवु कोई कार्या होे तो निरंजन भाई ने चकस पने याद करे, काण के आजे अजे अधार हजार छेटल, मेतरो 80,000 जेटल, अव प्राप्य पुस्तोकुनु एक ग्रंधा लाईचे हस्ता परत भ अने प्रियलागे एवा एक संथ मर्मी निरंजन भाई ने हुँ आवकारूचु अने साहित्य अकेडमी ना आज ना चेता लिस्मा अने सुड़ता लिस्मा व्यक्ष्यां दर्म्या जहीन बार मासा साहित्य विशे आफ वर्सो अमने खुब विस्तार्ति अमारी साथे वात करो एवी एक विधन्ती साथे मुवी विर्मूचु दोक्तर आदर निया निरंजन राच्यकुरू नमस्कार जैन साहित्या एकेडेमी ट्रस्ट मुंबई अने एमना द्वारा आयो जीत एक वर्षी य शर्टिफिकेट कॉर्स श्रेणी चाली रही थे एमा आजे मारे जैन बार जैन बारमासी काविय परंपरा आ विषय मा थोड़िक वात करवी छे। वातों करवानी छे बारमासा ए मध्यकालीन गुजराती साहित्यमा रुतु कावियनों एटले के फागु कावियन जेवो पद्धिय प्रकार छे जे जैन अने जैने तर अने कवियो द्वारा रचातु आए वो छे मध्यकालीन रास होई ठागु होई शडरुतु होई अने एना पच्छी मध्यकालना कवियो माते जो अत्ती प्रिय एवो पद्धिय प्रकार होई तो एचे बारमासी के बारह मासा एमा सुगे छंदो अने विविद प्राचिन देशियों नो विनियोग आपने जो आमले उर्म प्राजान्यों होई एवी बारमासा रचनावों मार कडि थी मांडी अने मौतेर कडि सुधिनी दिर्ग कृतियों पना आपने मलती होई वेदिकालीन रुतु वर्णनी परंपरा आपने तियां संस्कृत, प्राकृत अने अपभरंश भाषाओमा भारतनी तमाम भाषाओमा जल्वाती आवी छे अने बार मासा, मारह मासा, बार मासी एवा श्बद प्रयोग आ काव्य प्रकार माटे थतारया छे. एमा प्रकृती नी विविद लिलाओ, रुतुओनी लिलाओ, और एनी साथे मानव चित्तनु जे संवेदन छे, विविद संवेदनों छे, एने वाचापवामा आवे छे. प्रकृती नीरूपन और एनी साथो साथ विरहनी व्यथा, मिलन न उत्सा, संयोग के विप्रलम श्रूंगार, धर्म, भक्ती, वैराग्य, आवा अनेक भाव संवेदनों आपने बारमासी कावियों मा जो आमवे. बहुदा आवी रिचनावों मा बारमास अंतरगत छे रूतूना विरहने अंते नायक अने नाईकानू मिलन थतुं होई. बारमासी कावियों एनो मुख्यरस्तो करून चे आपने सव जानिये ची है. मध्यकालीन साहित्यमा, खासकरीने जैन साहित्यमा, सायट थी वजारे बारमासा कुरूतियों आपने मले छे. जे बारमासा एवा प्रकारना नाम थी रचाई छे. हमनाज मित्रों अपने कदाच आनन थशे मारी सामे एक केलेंडर आई हूँ, श्री धर्मचक्र प्रभावक ट्रष्ट नासिक द्वारा प्रकाशित थाये लू. वड़ता पागचना तिर्थ प्रवर्तत आचारिय विजय जगविलभ सूरीजी माहराज साहिब नी निश्रामा आदर वर्षे आज अतना कैलेंडर पंचांग प्रकाशित थाये छे. अन्य हमा आवर्षनु जगविलभ सूरीजी माहरा प्रकाशित थाये लू. संक्षेप माँ जेते मैना नी रुतुगत लाक्षानिकताओ दर्षावी छे अने राजूल ना विरह नी भुमिकाने स्पष्ट करवा मावी छे. उपरांत आ पंचांग कैलेंडर मा बार मासा विरह भाशा आ शिर्षत नीचे छे प्राचेन कुरुतियोथी शरू करी अने अरवाचेन समय ना जैन साधू कवियो द्वारा लखाई रहला जैन बार मासा काविय प्रकार परंपरा विशे. एक नानकडो अभ्यास लेख पन अपायो छे. अने आ आखा उपकरम ने वासनाथी उपासनामा संकरांतीनू प्रुदयंगम उदाहरन एटले राजुल एवो शिर्षत अपायों छे. तो नेम राजोल नी कथा साथे जोडाये ली मध्यकालीन गुजराती साहित्यमा चोपन जेतली अने स्थोलिभद्र नी कथा साथे जोडाये ली बेरचनाओ . साथे गुरु महिमा धरावते रायचंद्र सुरी बारमासा अने धर्म सुरी बारमासा नामनी बेरचनाओ आपने मले छे, जेमा गुरु विरह, गुरु महिमा अने परमातमस्तवन छे. स्वतंत्र रीते-, रुतूवरनन माटे औने नाइकाना विरह माटे आ प्रकारणा कावियों सरजन थतूवईचे. क्यारेक प्रलंब कथा रचनाना एक अंग के भाग रुपे पन बहु मोटी लांबी रचनाओ होई एमा पन एक अंग रुपे बारमासा प्रकार्नों विनियोग आपने थायलो जोवा मले। बारमासी काव्याना उदभवनी साथे मध्यकालना जन जीवनने पन संबंद छे एक अले लशकर मा चाकरिये परदेश चता मनुशियों होई पुरुषों होई और एना वियोग मा जुर्नारी गनाम गराम नारियो एनी प्रबल वेदना आ साहित्य प्रकार नी साथे संकलायली आना उपर केटलू काम थायूचे एना विशे थोड़ी कापने वात करिये तो भारत मा राजस्थान ना श्री अगर्चंद जी नाहता औने गुजरात ना श्री शिवलाल जेसलपुरा उपरांत अधरनिय जयंतभाई कोथारी कांतिभाई शाह किर्तिदाबें शाह एमना द प्रांस ना शार्लोट वद्विले फ्रेंच भाषा मां आ साहित्यस्वरूप उपर संशोधन अने अभियास आई पो छे जयने तर गुजराती अने चारनी बारमासियों उपर पर अपने तिया आने एक संशोधनों थता रहा ची गुजरात ना चारनी साहित्यमां अने मध् जे माथी कृष्ण चरित्र मुलक बारमासियों औने चारनी बारमासियों नामे बलवन जानी द्वारापन संपाद अनो थया चे प्रकाशित थया चे जयन साहित्यमां मात्र नेमिनाथ औने राजूल ने केंदर मा राखी ने रचायली होई एवी साडा 308 पध्यकृतियों जे माथागू चे मारमास चे विवाहलू चे गीत चे रास चे चरित्र चे चोपाई चे वार चे स्तवन चे स्तुती चे शलोका आयम अप्रम पार विध्विद साहित्य सुरूपोमा अपने नेमिनाथ औने राजूल ने कथा जोवा मले द्वारिकार ना यादवराज समुद्र विजय औने शिलादेवी ना पुत्र एटले नेमिकुमार एम ना विवाह उग्रसेन नी पुत्री राजूल के राजीमती सामे साथे नकी थया कृष्ण ना पितराई भाई तरीके पन आपने नेमिनाथ ने ओलखिया चिए औने लगन समय वाडामा बांधयला पशुवने जोया अपशुवना चितकार साम्भिला औने नेमिनाथ ने तिवर वैराग्य उत्पन थयो नेमिकुमार भाईगा गिरनार परवत उपर जय औने त्या यमने तप साधना शरू करी यमनों दिक्षा महोत्सव पन गिरनार उपर थयो यमने केवलगनान पन त्या प्राप्त थयो औने गिरनार उपर ज नेमिनाथ भगवान ने निर्वान थयो राजी मतिये पन ने मिनाज पासे दिक्षा लई थी, सन्याश दिक्षा, तो आउं अहिसानो महिमा करतूं कथानक अने एने लई अने अने अनेक साधु कवियो ये नेम राजुल चरित्र ने पोताना काविय सर्जन मा स्थानाय पूछे. आवी बार मासा रचनाव मा एक एक महिना ना एक पद के छंद नी कडियो होई अने एनी साथो साथ प्रकृति नू वरनन होई विरही नाइका ना मनोभाव वरनवाया होई अने छेल ले अनते बार अथवा तेर मा महिना मा एमनू मिलन थतू होई. जैनेतर कवियो मा नर्सी मेता कृत राधा कृष्णनी बार मासी प्रथम कृती छे कार्तक मास थी मुथुरा गयला कृष्णनी प्रतिक्षा राधा करे अने आसो मासे कृष्णनू आगमन थाए. नर्सी पची अनेक मध्यकालीन गुजराती औने चारनी कवियों ये बारमासी प्रकारना कावियों नू सर्जन कहिरूं छे। एमा वरसना बारे बार महिना नी प्रकृती एनी शोभा एनी मानव रुदै उपर थती असर औने राधा के गोपियों नो विरह औनो वियोग अभिव्यक्त थेलो आपने जुवा मले। कि तिन कि मित्रवीर नी बारमासी रचनाओं पन आपने तियां मुझराती भाषा माँ और चारनी भाषा माँ रचायली जओवा मले छेओ। एम जयन साहित्यमा नेमिनाथ औने राजी मतिनो प्रणाई गवायो छे. लगनमंदप माथी भागी छुटेला नेमिनाथ एनी पाच्छल विरहाकुल बले राजुल एनी आंतरव्यता आ बारमासी प्रकार्ना कावियो नू विषय वस्तु छे. कथानक एकज होए पन कविये कवये भतानी विषिष्ट शेहली औने राजुवात मले तो केटला कवियो चंदो बधिमा वैविध्या अन्वानो प्रहास कर ता हुई तो केटला कवियो नी रचनामा पात्र अने प्रसंग ना वरनन के मानव चितना मनो भावनु आलेखन कैंद प्रवेश करवो छे गुजराती साहित्यानी गणाती प्रथम बारमासी रचना जैन कवी विनैचंद्र सुरीकृत नेमिनाथ बारमास चतुर चतुषपादी का इस विसन बार सो तेर मां रचाई एम केवम आवे छे चोपाई बंध मा चे आ रचना मा नेमिनाथ ना विरहinfectा मन रची comparative नेमिनाथ और नेमिनाथ देर मौगा प्रथमिनिय यड़रा केवा ऑश्रावण शुक्ल अश्टमी ने दिव केवम अ प्रारम करेचे अधिक मासे नेमिनाथ आवेचे अनने विप्रम लंब शयोग मां परिनमेचे चोपाई चंद मां कवी राजूल ना वीरहने व्यक्त करता गज्याई विरही रिज्याई देहु विज्यु जमाकाई रक्थासी जेव नेमि विनुसाहि साहियाई प्राम करेचे चोपाई बंध माज आखी रचना चे मारे अनेक रचनाओ लेवी चे अवी एक बीजी रचना लेए चारित्र कलश कृत नेमिनाथ राजी मती बारमास राई राजुले विरह व्याकुले नेमि नामज समरते नाह पाखय यंग माहरे कि मैन होई शिवरते निसुनी स्वामी पसाव कि जयी लाहूली जयी जोवानव तैकाई दंडी मेहली चांडी देथ दोशकी अमतनूम आंदोइठ दोशकी अमतनूम आशा धिवन यूम अतिवल ये गाजयी गुईरू मेहकी जब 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 जबक कई विजली ये सालही वालिम्भनेहकी सालही वालिम्भनेहकी अने अपने लेवा छे सवय आच्छंद। जिन विजईजी तूत नेमिनात बारमास के जर्मर जर्मर में हुलोवर सन गहर गटा मिशका जलियो तरुवर तरुवर बेठे पंकी निर्खे जलबरमाद लियो गड़ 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 गाजे वाजे वाजे मदते सीहतना करड़ करड़ करकर करका यंबरमाही इम घनाजी यंबरमाही इम घनाव गड़ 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 वर से गरजे जोर थकी जलबरमाही रेम निश्यन धारी एक लिनारी चंदतवादल माहिरियो कामनी कंथविनारण वडती ये दुख जाई किम सै हो जी ये दुख जाई किम सै हो के वो रुतु वर्णन चे तम जो तो खरा वर्षा रुतु होए जबक जबक वली वीज जबू के टबक टबक में हुलो टब के टिहुक करिमार टिहुके सरवर परदा दुर धमके कादव मापग पड़े दब दब के त्रब के भीत पड़े धब के इनरतर विरहिन हब के यबला प्यूविन प्यारी मन चमके यन अप्यूविन प्यारी मन चमके एक पच्छी अरुतो नू वरनन प्रकृती नू वरनन आवतो जात वादल पर वादल याया अरुदिन करयं भर जाया प्यारी के मन प्रेम युपाया पंथी जन सब घर आया वादल उपर वादल चवाय रिया छे शुर्य उपर वादल ना चवाय गया छे अने प्यारी ना मन मा प्रेम आयवो छे राजुल याद करे छे बधाज पंथी जन घरे आवी गया छे अने त्यारे पिवस्त्री साथे प्रेम निबाते करता के जन माले जे पन विरहिन ने बहुवर सालो वेरी नी पर साले छे जी वेरी नी पर साले जे इडिरते कंत सहित जे यबला सब लाथ इमन जाने चे अईत गोख जरूखें बेहिन प्रीतम साथे सब सुख माने चे नव नव तरुवर विकसादमरा अने मरुआ जे मच कुंद वली पचरंग फूले फुली केत की यूपर बेठा माल यली सरस्मजाना फूलो खिला चे एन ऊपर बंराना बाल बंराओ गुंजारों करे रहा चे प्रीतम प्रेत की प्रेम की बात जुओ जिम बंरा केत की नेह किसो केत की विरह पेडो जिन दिन तब की दो काल देह इसो एक सरस्मजानी समस्या कवी एम केछे के प्रितम प्रेमनी वादतो जुओ केदि की साथे नो विरह जारती थयो ने त्यारे पोता नो दे आखो एमने कालो करिन नाइखो त्यारे कोई के एमने पूछू के भई आखो दें कालो चे पन एनी पूच के एम पीली चे अन्य त्यारे कवी जवाब आपे छे केत की विरह पेडो जिन दिन सब की दोकालो दे है इसो कह कवी भमरा सबतन काली पूच जपीली काय करी त्यारे भमरो जवाब आपे छे कि माय प्रेम की चोट लगी तब हलदर पीठ उपर सकरी मरा रदय उपर जारे प्रेम नी एवी चोट लागी ने क्यारे मारी पीठ उपर में हलदर चोपनी चे ने एतले इतले मारु पूच ए मारु पीठनों बाद ए पिलो थाइगियो चे तुम गनानी अभिमान करी इम चांडो किस कारन हमकूं होरे नेम नवल तुम तो नी सहने ही परी पहिछायना अब में तुमको तेरो परीत पतंग जीठ करी पतंग नो रंग ध तोड़ा समय रे मारु रंग तो मजिठना जयो चे मारु प्रेम इम कही राजूल नारी पियारा उत्तम जीन मन माही दरी एटले जिन तत्वने हूं मारा मनमा धारण करू चुँ अने एम आरचना enī साथो साथ आपने देव विजैजी कुरूत राजुल ना बार मास पन यादागे। पोता ने न छोड़ी जेवा माटे नेमिनाथ ने विरंती करती होई राजुल और एना मनोभावो देव विजैजी जैन कवी आपना ए राजुल ना बार मास माँ कही रीत वियक्त करेचे। पोश महीनो आपने लईए। ए चतूरज था जो रेव ए वावा लिडा मेला पसनारे दीव ए खीन खीन लेखे रे आविलसो सुख संशार ए सहू को देखे रे ए परमात्मा ए निमिनाथ ए स्वामी आ मेला पकना दीवसो छे अने एक एक्षन मारी विरहमा व्याकूलतामा ए भी मने सलगावे छे अने आ आखो संसार ज्यारे सुख मा छे त्यारे हूं अदुख दुखना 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 दाड़ा पसार करी रही चूंग आ जोन फोगत जाय मारा दीव अनलेखे न लागे रे मानोजी मुझमनु आर ए सुखका तुभांगे रे आ जी वालिडा मानोव भवय अवतार फरी नहीं आवे रे तम्य कर जो काइंदाय ए उपाय ए जी मसुख थावे रे ए जी वालिडा अचार दिवसानो छे रंग एनो चटको ली जेरे एले जोलावत मेरे एशेन एक कया मुझ कीजेरे आपना संत साहित्यमा अपिंड आशरीर एने चार दिवसलों चटकूं कई उचे अनने आपना संत कवियो गाता होई एवी चुंद लडी नूम एजी चटकूं दाडा चार रे ए रंगाविल्यो रामा चुंद लडी आपिंड चे आशरीर चे पांच तत्वनो दे चे ए चार दिवसरेवानों चे पानी नो परपोटो चे क्यारे फुटी जाये अनने ए वात ज्यारे नेमिनाथने संदेशामा राजून के वरावे चे ए वो जन्यदीनादीन यदीकोरे प्रेम ए नेही की जेरे आवाचक देवकहन ए रस तूम नीजे रे अने फादन महीनो आवे आ फागून आईवो मा मारो नाहन आईवो रे छाटो अभीर गुलाल जते है सहु में छंटायो रे मारो पीवजी गियो छे गिरनार मुझने छोडी अने शिवरमनी सुरंग प्रितु एने जोडी रे अने साधना ने वैराग्यने वैराग्यरमनी साथे विवाहतरी लिदाचे अमारो पीवजी गियो गिरनार मुझने छोडी रे अने शिवरमनी सुरंग प्रितु एने जोडी रे एवी आखोटी छे जग माहें प्रितु एजे नर करशे रे एवाथिर नाहीं जग माहें कोई सुक्रुत ने हरशे रे अने आनी साथो साथ अपने जएन बारमासी परंपरा मां एक उदै रत्नजी कृत नेमिनाथ तेर मासा पन मलें छे अने पंग्तिये पंग्तिये विविद कहवतों नी गूठली करीछे बारे मासरे बे नडी जिमतिम काई धाते हवे यावी लाइगो तेर रडो किम जाशे हवी तेर मों महीनों आई वो हवे किम जाशे के वी रिते जाशे और के वी रिते आत्यारनी परिस्थिती चे मारा मननी के दाडी युपर पलेवनूं और मरता मायराज जे ओला खातर खातर युपर दिवेलडूं एपन जानो ते के मारी आ परिस्थिती चे के मारा दूख चे के जे के दाड़ पड़ी होई और युपर पाच्छा पोलिस मार मारे मरता होई और युपर पाच्छा प्रहार करवा मावे खातर युपर दिवेल दिवह मुकुवा मावे मारी परिस्थिती चे केवा तम्हे विचार करो के हुआ तो के भी आपे छे झीशती युपर युपर कोरो के बदें के संक्खनी युपरमपानी निर्धनन ने भुपर本 के लिए सन्क्खनी होई घे युपर्दननन टो कदर आफ टाये मावे खाओंवर खार पालने पड़ा मारी कात छुग अने पालो एक पण पालोज जा पदैयात्री होई अने आ अने पख में ४कु तो यॉनी दिशास्ट्वा उनन जमनों चारमी काम कार्थ नो है अने गर्मा अविन गर्मा अविन अगज्व ह्त मो न जमनों होई अने विरुवा बोलिवाँ मात्रुत्व प्राप्तन थायू होई एवी वंधियास्त्री अने एपाची कडवा बोली होई अनमानीतीने उच्छाँ चली जेतीम यानीन वाज करकड़ूने तीडे खादू अने भीडे भरवोदांड एपनवली तीम जानवू प्राण धरेक्यम पांड एक दुखते पियुवेगलो बिजुयावी मुखास् जोजो पुन्य पतंतरो उपरी यधिकोई मास् अवी अने करचनाओ बारमासी रचनाओ अने एनी अंदर अपनने केटली बधी देशियो मलेचे केटला बधा चंदो मलेचे अने आजे पाचु आपने एक हस्तप्रत माथी प्राप्त अप्रकाशी ततेली कभी केशवदास्ची कुरूत नेम राजूल बारह मासा नामनी रचनाओ एना सवयाच्छांद थोड़ाक लेवाचे आपने लावन्य विजय सुरी जनान मंदीर बोटाद मा सचवयली हस्तप्रत थी अने परम वंदनी आचार्यश्री विजय शिलचंद्र सुरीजी माराज साइब तरप्ती मने नी जेरोक्ष नकल मलेली विक्रम समथ 775 रावन शुक्ल नौमीन दिव से रचायली आ केशवदास्ची कवी कुरूत बारमासा रचनानू संपादन अनुसंधान सामयिक मा माराद्वारा प्रकाशित थायलू अवे केशवदास्ची कुम अनौ एनी कई-कई रचनाओ जयन गुर्जर कवयो संवर्धित आवरूती अधरनिय जयन्त बायद्वारा तैयार थाई एना पांचमा भागमा प्रुष्ट एक्विस उपर खर्तर गच्चनी जिनभद्र शाखाना लावनिया रत्नशिष्य केशवदास्ची कुषल सागर एमनी केशव बावनी मात्रुका बावनी शितकार के सवयया औने विर्भान उदैभान रास रचनाओ नोंधायली छे जयन गुर्जर कवयो मा पन अहिया जे बार्मासा कृती जे मने अस्तप्रत्मा मलेनी माराज साइब तरप्ती जे रोप्स रुपे औने में शंपदन करेलूं आज सुधी मा कोई कुस्तको मा प्रकाषित थाई होई एव ने ख्याल न थी अप्रकाषित होअनो संभव चे अनु संधान माराज साइब तरप्ती प्रकाषित थाई चे शंस्कृत, प्राकriut, प्राचिन गुराती, जुनी गुराती नी अनुसंधान अन्दर आ प्रकाशित थैली रचनाचे चंद सवयाचे कवी केशव दास्ची कृत नेम राजूल बारहमासा नेमिनाथ राजी मतिना विवा श्रावन शुक्ल अस्टमीन दिवसे भयला एटले कवी आ रचनानो प्रारंब पन श्रावन महिनाथी करेचे अन्य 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 अश्रावन महिने नेमिनाथ आवे और एनी पासे दिख्षा लए और विप्रलंब संयोग मा अरचना पूरुन थाई चे राजूल मन्ती उदास बेठा चे साहेली पूचे चे के सेनी उदासी चे अन्य राजूल नी आत्मा थी श्रावन भादर वो वेता थिया चे साहे ने लिखिये चे के सक्षी अश्रावन महिनो गन गोर गटायो मती विकता म्रकुता द्रगुंदे खत ही सुगुपायो विजुरी चमकंत सुकंत सही कुनी भूरमनी जुरहार बनायो तरमोर किंगोर करेबन में गनमेरती को चोर को ते जश्वायो सुखमास भयो भरयो अन्ष्रावन राजूल के मन नेम सुहायो एजी राजूल के मन नेम सुहायो यह सक्की अश्रावन मेनो गयो अवे तो भादर वो मेनो आयो तो हजी मारो मन मोहन भर्थार आया आउतो न थी शरसागर नीर निवान बरे सुधरी दर देरत की रतिया बरयूंबरही सुखयां बरंगाजत लाजत सागर की छतिया इह भादरह मास लगे सुख प्यास सदा प्यू ध्यान धरे सतिया हम आश निराश करो मत यादव राजूल नारिक है बतिया शमना माई नेणा माती आशुडा नी दार व छुटे छे निंदर आउती न थी आखी राज जागीन मारा नेमनी राह जोँचूंग् पन यहने क्या गोतूं के वी रिते आवे क्यारे आवे अवे तो बादर्वो मैनों पुरोथियो और आशो मैनों आवी जोचे हे वाली डा ते आशो नी तो आउधी दिधेली आशुमे आशुफरे शबही जबही नेम जाल मिले रंगना ज्यूं सीप चाहत है जलबूंद कूनेम की चाहक करे सुपियारे पूनमी चंद करे नितयम रुत अने राजुल नारी लगे सब खारे चंद कुदेख हसे इक पोयेम सुचंद सबे सुख कारे आशुमी नोचे समुद्र नी अंदर चीप कालूम आचली नी चीप एस्वाती नक्षत्र ना बूंद नी राजोई ने बेठी होई ने एम हून नेम नी चाह करूचुंग हमना पुनम नो चांदो आऊशे शरद पुनम नो दिवस आऊशे आश्रद रुतुय हाली जाशे हमनत आऊशे पन तुम आईव नहीं है यादव मुँ तमारा वारना लवचुंग हवे तो आऊशे तो आऊशे वालीडा मने विवाहना मंदप माथी एकली मेली तम्हे हालता थिया आशो मेहनो आईवो नव दूरता आईवा दशेरानो दी आईवो नवे निद अनाज पाकी गया छे अने हुँ अटारिये चड़ीन तमारी राज वचु पन तमारा कैं वावर नथी आउता कार्कत महीनो आईवो केट-केटले अपने आ रुतू रुतूनू वरनन अने एनी साथे-साथे नेमी नात ना विरहम राजुल के वो विजोग नुभवे छे के काति गमास फरीधन रास के यास निवास को वास के रोहे आर शुंगार बनाय मनाय सुकामिन कंत सुप्रेम गयोये आई दिवारी कहे नर नारी के राजुर प्यारी को यंग दयोये केशव बंधव हेत करो कचू राजसुता घन दूख सयोये केशव बंधव हेत करो अचू देवस्तू एक तो कृष्ण ना भाय चो अने आ केशव शब्द मां कवीनू पोतानू नाम पनावी जाये चे कातिग मास फरी धन राश के आस निवास को वास किरो हे हार श्रूंगार बनाए बनाए के कामिन कंत सक प्रेम गए हो हे सव अकार्तक महिना ना शुभ दिवसो चे नवा वरसना दिवसो चे फुल्मना हार बनावी बनावी ने प्रियतम पोतानी प्रियतमाने पेरावे चे दिवारी आवी चे गई चे अने पन राजुल नारी नुँ शरीर ए दाह पामे चे एक एशव बंधव एक रुष्ण ना अभिरा तमें एत करो अराज सुता गण दूख सेहो एटलू बदू गणू दूख सहन करेचे अने त्यारे मागसर मैनो आयो अने प्रितको संगत कुचित लायो सीतको मास भयो प्रगितो यब नेम विनाक छुंदायन आयो मागसर मैनो आयो अने धिरे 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 थंडी वधवाल आगी चे राजोल्डो अंग लाल प्रवाल जेव बनी गयू छे अने प्रितको संगत कुचित लायो अने त्यारे पोश मैनो जे रावी आय छे प्रगितो पोशमाष भय इकलाष जगी मन याष सदे जन की अति लाल कथी पजरी सब से जस हे जय लंगद नीगन की सुख तेल फुलेल की खोलर चे विर चे सब पीर सहीतन की इह भोगिय मास भयोने मदूरन अने राजुल बात कही मन की आवो पोश मैनो आय वो ठंडी पड़े छे आवा समय माँ पोटाना प्रियतम नी याद आवे छे अने सव तेल फुलेल नी पथारी करी अने प्रिय अने प्रियतमा पोईडाव होई चे अने एवा समय आव भोग नो मैनो चे अने त्यारे आ भोग ना मैना मारो स्वामी माराथी विरहमा माराथी दूर गयो छे अने आ राजुल पोटाना मननी वात कोने कई समलावे मा मैनो आवे विवाना दिवस्रो आवे दोल धड़ुका स्वरणाई वागी मंगल गीतमा गवाना पन हजी मारो नेम नथी आयो वनरावनना पंखिने पांजरह पुईरा होई न भाई वनरावनना पंखिने हम पुईरा मा पुईरा होई एम राजोल न tempted article व्याकूल व्याकूल बंतु जाएचे अने एवा समये आपने एक बीजी रचिनालेवी चे जैनमुनी विनाईच अंद्रसूरी जी ये रचेली नेमिनाथ चोपाईमा नेमिनाथ जीनी राजोता राजीमतिशू गाई चे के हे उग्रसेन ना कुवर हमना वसंत रुतु आवशे मार आहियामा तो दव बले चे शिश माह सो मोह जायो सुझेगो हमनेम सुप्रेम लगो मनमाहें पीरत काम घटा विरहाजूर राजूर नेम देहे दुखमाहें राजसुता कर जोर कहे अलिवेदन मेन की मेन सहाहें नेम युलाल मिले इसमास जो यास फरे मेरी यंग युबाहे शिशीर रुतु शिशीर गलेरितु पालती अने जोने आयो रितु असांत। एविकोयल मिठे गोलडे वन कूपल विकसान्त वन नियंदर कुपल विक्सित थाई रया चे और एवे समय कुपल विक्सित थाई रया गीति केड़ एकिने भर माय वारे ये वी वीरह यंगी ठी एजी जाल एव मारू है डूंबाले रे अने तजया चे विनय पराद तमने शून साले रे शुषिरू तुना टाइज ना चमकारा बोले चे मानसोना हिया मा उलास चे दिवस टूंका थ्या चे राइतू मोटी थाई गई चे अने वन नी वन्रायू मने खावा दोडे चे ओभाई वात कही शक्ति नथी तमारू कपट अवे मने देखाई चे पेला प्रीत करी अने तमे आवा कपटी वेडा तमने नो शूबे ने मिनात शू तमने कोई भर्माईवा चे कोई भोल्वी लिधा चे अमारो काई अपराध अने तोई तमे अमने छोड़ी न भागी गया पागन मेनो कफागन रागर मेनर नागर जागर कीड सबे मन भावे लाल गुलाल यबीर युडाडत चंग मृदंग सुरंग जवावे ताल कंसाल रसाल सदा दफदासत पुष्प विरेप मलावे ओरी रखेलत हे सब यादव अने राजूल नारी कचून सुहावे राजूल नारी कच्छून सुहावे भागन मैनामा भाग रमेचे नर नारियो सव जागरुत्थाईने क्रिडा करेचे लाल गुलाल अबील उडाडेचे चंग, मृदंग, सुरंग अनेक जातना वाजा वागी रहा चे ताल, कंसाल, रसाल, सदा दफदासत पुष्प विरेप मलावे सब यादव, बदाज यादवो, आज होवी खेले चे, रंग वेली मनावे चे, और त्यारे राजूल नारी ना मनमा काई शोबतू नती कशू गमतू नती मारे शू करूं वसंत रुतूने आपने त्या रुतूनो राजा गनवा मावे आमानी राविये मंजरी बेठी होई, कामन गारा क्यसूडा खीला होई, चंपो मोईरो होई, और आवा समये वाला नो विजोग बव वस्म मनी जाये के मासवसंत भयो प्रगितोयब फूल सुफूल करीबन राये सार गुंजार कनेवन भ्रूंग धरीमन रंग सुतेज सवाई, अंग सुरंग बनाय भी भूशन अनकाविन प्रीतम के जित लाई, एत कोचेत करो यदूसाहिब राजूल प्रीत करो जित लाई, वन्रा वन्मा फुल्डा खिला होई, एन उपर भम्रा गुंजाराव करता होई, अधार भार वनस्पती ओपती होई, एवी वसंत रुतुमा प्रेतमनो विजोग भारे वस्मो बनी जाये, अने राजूल नारी आवी बार मासी रचनाव माँ वैशाख मासनु वरनन कवी करता होई, ने एनो वियोग गाता होई, के, के मास वैशाख भई बडशाख लगे यंब मार बैनों भर जोबन, कोकिल शोर करे सुधरी मकरी गिर देख मोहे को सबोजन, ले खेलत लोक, सबेहि पियाको, कोक पढ़ेरत यंग को सोवन, लाजन यावत हे यदुननंदन, जान हुनेम भयो हे विगोवन, जान हुनेम भयो हे विगोवन, जेठ महीनो, एटले ग्रिष्वर उतुनो महीनो, आकाश्मा सुरद्देव सोले कलाये तपता होई, जरतिने माथे उनी बलबलती लूवाती होई, नदियू नाला सरोवर सुकाई गया होई, वाव कुवामा तल्यां देखवा मंदा होई, दुलनी डमरियू चडती होई, और दरतिनो धनी मेवलो, वादलानी पोईठुम भरी-भरीन, साघर माथी पाणी उपाडी, और आकाश्मा गुमर्यू लेतो होई, एवे टाने, वीरहीनी एवी राजुल, पोतानी आब बार मासी मा, कवी कंडारता होई एव्यथाने, और त्यारे केता होई, के हे नेम, गायू वहुकी जाईने, एमा धर्ति वसुकी गई छे, सुरजदेवना ताप्ति जल सुकाना छे, आंबे साखुंगली छे, वादलाना दोल उलट पाटल थाई छे, इंदर राजाना दिवस अवे आउवाना छे, इवे टाने, हे यादव राज नेम, तमारी याद आवे छे, मारे नेन ती आसुदानी धारू वचुटे छे, करा जुरनारी करे, जेठ बीनत मीनत सोत्रूम नेम मनावो, हे मित्रो, नेमना मित्रो, तमें नेमने मनावो, वेगु नहीं मकुछोर गयो, वेगु नेमना विरहमा, जेना हीडा हालक लोलक थायए छे, अने वन वगड़ाना जाडवा सुकाना होई ने, एम मारू तन बली जली आ विरहना ताप मा सुकातू जायए छे, बोजन भावता न थी, दर्तीनिमा थतो पानी न थी, पन अमारा नेणा रात दिवस चोधार आसुडे भिंजायला रेचे, पशु पंखी, गाई न वाचरू, अरे नदियूना जलपन थंभी गयाचे, तमारो विजोग आकरो छे, जेठ मेइना नो ताप अमारा कालजना बाड़े छे, उनालाना ताप थी, अकलायला मानसो, पताना शरीर उपर केसर, अत्तर गुलाब चंदनना लेप करता होई, जीना जीना आच्छा वस्तरो पेरता होई, तनमनने ठंडक थाई, एवा उपाई करता होई, पन छेल छबिला नेमिनात ना विरहम, राजूल नारी अकलाय छे, हमना नानी नानी दिकर्यूना तेवार आऊशे, भीमेग्यारश आऊशे, वट्सावित्री ना पुजना दिवस आऊशे, पन मारो नाहोलियो आईवो नहीं, और अन्ते कवी केशवदास्ची, विरहीनी राजूल नेमनो मेलाप अशाध मैनामा करावता एम करे, कया सफली समाश यशाध गई सबराद भयो सुख पूरन, सारंग नेनि स्मनी सुख जाहत नाहम नावन हे दुख चूरन, भूरमनी सस्ते हनकेवश अने आई करे घनसंग मयूरन, जोति सरूपि सदाशिव मंदिर राजुरने मलयो सुख पूरन, अने आरचननाना कलश रूपे कवी जयरे केशे, के गुरू केशू पसाव, लैशुब भावव, बनाय कहो इह बारह बासा, उग्रस्वेन सुता, नमी जोगुन गावत, वंचित सी, कतही सब आसा, सुधमास सरावण, नौस निवासर, सौत सतर, चौतिस उलासा, सुख लावन्य जसदास प्रसाद ही, सुख लावन्य मुनिना क्षिष्य, एवा केशव दास ची, सुख लावन्य जसदास प्रसाद ही, केशव दास कु लील विलासा, आ रचना, अप्रकाशित रचना, ए अपनी सामेरजु करी, अवे, डौक्टर भानुबे न सत्रा द्वारा, मध्यकालीन पद्यकृती विमर्ष नामनो एक ग्रंथ, और अमरूत विजैजी कृत नेम राजूल बारमासा, नू संपादन भानुबेने कहिरू छे, एपन अप्रकाशित रचना आती, एनो पाठन अभ्यास अपायाँ छे, अध्यकालीन पद्यकृती विमर्ष नामरा ग्रंथमा, और अपने लए, नाहविन माहनी रेन, कि महिन जाई रे, तलपता अनमिष नेन, वरस सो थाई रे, और त्यारे एम गाई छे, जो होई संगे रे, एवो लाल गूला लव संग, एकेलई रंगे रे, भोली टोली भोर सरखे साथे रे, होली रमई जोर हाथो हाथे रे, जेमा, अन्ते पतियां रस्ते, वेराग्यनों पंठ स्विकारी और राजूल दिख्षित थाई चे, और पच्छी आसो महिनामा भगवान नेमिनात् जेरे संदेशों भोकले चे, तियारे, केन्रेम राजुलबिहु महियारे, पाइमा सुख यनननता लाल, सुधातमगुन नीप जारे, निज निज पद विल संता लाल, आम भारमासी कुरुतियों मा नायक अने नायक कानु मिलन, अध्यात्मनी भूमिकाये थतूरे चे, आपने अनेक रचनाव मध्यकालिन गुजराती साहित्यमा नेम राजुल बारमासने नामे सायट्थी वदारे रचनाव में आपने वाद करी, अने आजे पन अनेक रचनाव अस्तप्रतों मा अप्रकाशित रूप मा सचवाये लीचे, आजना समयमा पन केटला ये सर्जको जैन कवियो पोते आ विशय ने केंदरमा राखी ने नवी नवी बारमासियो पन रचता रहे छे, आपने जैन मध्यकालीन जैन साहित्यमा बारह मासा, बारमासी, बारह मासा, आँ स्वरूपनी कृतियों थोड़क उपर चल्लो, आपने अवकाशी मिलन थे, कि आपने विशय भात करवा बेसूं, तो घणो बदो समय लागे, पन मारी मती अने शक्ती मुझब में आपनी पासे, नेम राजूल बारमासा, आँ स्वरूपनी ने खास करिने, जुदा जुदा जेरीते चारनी छंदों मा रचाया छे, दिंग आपने अपनी सामें प्रस्तुति करीछे, जैजी नेंदरा, अद्पूत निरेंजन भाई, अद्पूत शब्दापन नानो पड़े, एवी अजे अनुभूती तमें आमने आपी छे, गुंडल ना आनन्द अश्रम नो आ लहेको छेक, अमेरिका सुधी पहुचिए अचिए मुंबई केंद्रती जता जता, अम्दावाद, वड़ोद्रा, राज़कोर्ट, सूरत बद्दे पहुचता बश्ता चे कि अमेरिकान आपड़ा कितला बदा लोको जुड़ाया चे, त्यां ती इमना सुधी पहुची शेक्यों छे, मुण मजा, तो तमें जे सरसमजाना लह जो हुचे तो, के आज सुधी, जितला पुण व्याख्यानों थोया, बद्दाज व्याख्यानों में हमेशा एक बाबता होती हती, के जैन कथा हो, छेले शांत रस्मा परेडा में छे, पड़ एमा आजे शुंगार भारोभार भरेलोचे, एमा जे सरसमजाना प्रकूरूती भाव भरेलोचे, एमा जे मानव भाव भरेलोचे, ए भाव नो आजे उघाड करे होई तो, तमार अव्याख्याने, एमारे चौकस पने के हुचे, के नेम राजूल दवारा, तमें जैन कवियों कितली सुंदर रश्नाव, शुंगारिक रश्नाव, विप्रलम शुंगार न संयम लेवान होचे, पड़ ए वच्चे नो जे प्रवास चे, एनो कितलो सरस्त, आपना आच्यारियों गायोचे, अने एली बात आजे निरंजिर भाई आपनी साथे करी के साइठ जेतला बार मासा होने, माती चौकपन जेतली मुटा भागनी रश्ना हो तो, नेम राजुन आपनी सामाइक मा जे प्रगट थेए इनी बात पन सरस्रिते करी के कवी केशावजी नी रकेशावदास कवी कुरूच बार मासा हती, आने ए बार मासा नो तमें जे संपाधन करी उमारी इच्छे भी छे के आवतिकाले तमें जे बात करो त्या रहे, तमें खरे-खरताओनो तुम्हारी जे प्रक्रिया चे एनी पंध थोड़ी कवात अमने समझाओ जो आवतिकाले कि कई दी तो तम ए शम्पादन करता के अथा अर्थों साथे क्या मुश्केली पड़ी एनी वात पंध तम है जो विस्तार्ति हमारी साथे कर्शो तमने गंशे निदें जन भाई एक अर्थों सवाल चारनी साहित्य आंके पुछायवाचे के चारनी साहित्य विशे थोड़ी वात करो अथा इनी विशेष्ता सूचे जो आतिकाले आप बनने विशे वात करवाई इच्छो तो पंध चाल से तो विस्तार्ति वात करिशकाई एनु कांचे श्रोंगार ना जे और प्रभेद के बीश है जो उनना नपड़ा है बढ़ा हूँ bisa बादा लिए भुपाला नपडरों कारों रखवाद करतों तो जहां एंद सबसे हम ज्यादाने लिए प्रभेदव प्रभेद। आपने प्रतिभागी यो अपनु फरी एकवार रधैपूर्वक अभार मानूछु अन्ने आपनी इतली ज अभने रहार है शे वंदन प्रणाव प्राना, प्राना